नमस्कार दोस्तू मैं अजय चोरसिया आप सभी का इस चेनल पर पुना स्वागत करता हूं इस समय हम लोग 10th क्लास के सोसल साइंस के चैप्टर 4 परिवहन संचार एवं विदेशी ब्यापार का अध्यान कर रहे हैं इस अध्या के अब तक हम कुल साथ वीडियो अप्लोट कर चुके हैं अगर आपने अभी तक इस अध्या के पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रप्षन में देगई लिंक पर जाकर आप उन वीडियो को देख सकते हैं आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर भी इन वीडियो को देख सकते हैं आज के वीडियो में हम विदेशी व्यापार और उसका आर्थिक विकासमय योगदान इसके साथ ही अंतराश्टी व्यापार को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं इनका अध्धन करेंगे तो आईए आज का वीडियो आरंब करते हैं व्यापार हमारी सभ्यता का प्रतीक है प्राचीन काल में मनुश्य अपनी आवश्चक्ताओं की पूर्ती के लिए परसपर वस्तूओं का आदान प्रतान करता था समय के साथ साथ उसकी आवश्चक्ताओं बढ़ती गई जिससे पारसपरिक निर्भरता भी बढ़ने लगी आज कोई भी देश पूर्ण रूप से स्वाव लंबी नहीं है अतहा प्रतियक देश अपनी आवश्चक्ताओं की पूर्ती के लिए विदेशों से वस्तुय खरीता है और बदले में अपने देश की वस्तुयों को बेंचता है वस्तुयों के इस पारसपरिक विनिमय को ही व्यापार कहा जाता है दो या दो से अधिक देशों के बीच होने वाले विनिमय को अंतर राश्टिय व्यापार कहते हैं एक देश दूसरे देशों के साथ जो क्रय विक्रय करता है वह उसका विदेशी व्यापार कहलाता है प्राचिन समय से ही भारत एक महतवपून व्यापारिक देश रहा है परंतु अपनवेशक सरकार द्वारा अपनाई गई वस्तू उत्पादन व्यापार और सीमा सुनक की प्रतिबंद कारी नीतियों कब भारत के विदेशी व्यापार की सनरचना स्वरूब और आकारपद बहुत अधिक प्रतिकूल प्रभाव पड़ा इसका परिणाम यह हुआ की भारत कच्चे उत्पाद जैसे रेशम, कपास, उन, नील, चीनी, पटसन, आधी का निर्या तक होकर रह गया साथ ही है सूती बस्त्र, रेशमी बस्त्र, उनी बस्त्रों, आधी जैसी अंतिम और भुखता बस्तूओं और इंग्लेंड के कारखानों में बनी हलकी मशीनों आधी का आया तक भी हो गया व्यभारिक रूप से इंग्लेंड ने भारत के आयात नर्यात व्यापार पर अपना एक आधिकार जमाय रखा भारत का आधे से अधिक व्यापार तो केवल इंग्लेंड तक ही सीमित रहा सेज कुछ व्यापार चीन, स्री लंका और इरान इन देशों से भी होने दिया गया स्वेज नहर का व्यापार मार्ग खुलने से तो भारत के व्यापार पर अंग्रेजी नियंतरन और भी सक्त हो गया विदेशी सासन के अंतरगत भारती आयात नर्यात की सबसे बड़ी विशेशता नर्यात अधिशेश का बड़ा आकार रहा किन्तु इस अधिशेश की भारती अर्थवरस्था को बहुत भारी लागत चुकानी पड़ी देश के आंतरिक बाजारों में अनाज, कपड़ा और मिट्टी का तेल जैसी अनेक आवैसक बच्तुएं मुश्किल से उपलब्ध हो पाती थी यही नहीं इस नर्यात अधिशेश का देश में सोने और चांदी के प्रवाय पर भी कोई प्रभाब नहीं पड़ा वास्ताम में इसका प्रयोग तो अंग्रेजों की भारत पर शासन करने के लिए गढ़ी गई व्यवस्ता का खर्च उठाने में ही हो जाता था वर्तमान समय में अंतरराश्टी ब्यापार का बड़ा महत्व है कोई भी देश बिना विदेशी ब्यापार के उन्नती करही नहीं सकता वस्तु तहा अंतरराश्टी ब्यापार आज किसी देश की आर्थिक इस्तिती का माप दंड है जिस देश का अंतरराश्टी ब्यापार प्रति व्यक्ति अधिक है वही देश उन्नत समझा जाता है इस प्रकार से रेखांकित किया जा सकता है इससे देश स्वाव लंबी बन जाते हैं इस्थिती जलवायू भूमी की प्रकृति तथा अन्य कारणों से जो वस्तुएं देश में उपलब्द नहीं होती हैं उनकी पूर्ती विदेशी व्यापार से संभब है इससे वद्योगी क करण को बल मिलता है कच्चे माल और सक्ती के साधनों की आपूर्ती विदेशी व्यापार से संभब हो जाती है इससे किर्शी विकास की प्रवल संभबनाएं निर्मित होती है उन्नत तकनीक एवं बीजों की आपूर्ती से किर्शी विकास को बढ़ाबा मिलता है इससे प्रद्योग एमकर्शी में रोजगार के अफसरों में व्रिध्य होती है। इससे बाजार में वस्तूओं की विविधता देखने को मिलती है। उपभोगता अपने जीवन इस्तर को उन्नत कर सकता है। विविन देशों से वस्तूओं प्राप्त कर बाढ़, अकाल, महामारी, भुकंप आदी के विनाज से लोगों की रक्षा की जा सकती है। इससे मूली विर्धी नियंत्रित होती है, श्तरम विवाजन को भी बढ़ावा मिलता है जो आर्थिक विकास का परिचायक है। आईए अब हम अंतरराश्टी व्यापार को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा करते हैं। व्यापार पर अनेक, प्राकरतिक, आर्थिक, राजनेतिक और सामाजिक परस्थितियों का प्रभाव पढ़ता है। इसे प्रभावत करने बाले कुछ प्रमो कारक हैं जिनकी हम यहाँ पर एक एक करके चर्चा करेंगे अंतराश्टी व्यापार को प्रभावत करने बाला सबसे पहला कारक है इस्थिती जो देश संसार के व्यापारिक मारगों पर इस्थित होते हैं उनकी व्यापारिक उन्नती सिग्र होती है दूसरा कारक है कटा फटा समुदृतट जिन देशों का समुदृतट बहुत कटा फटा होता है वहां उन्नत बंदरगाय विक्षित होते हैं, लोग साहसी होते हैं और अच्छे नाविक होते हैं अंतराश्टी व्यापार को प्रभावित करने वाला अगला कारक है प्राकृतिक साधन किसी देश का व्यापार वहागी प्राकृतिक साधनों की भिनता से प्रभावित होता है प्राकृतिक साधनों में देश की जलवायू, वन, कृषी योग भूमी, कृषी उपजें, खनज आदी सम्मिलित किये जाते हैं इन्ही साधनों पर उत्पाद निर्भर करता है अगला कारक है आर्थिक विकास सभी देशों के आर्थिक विकास की इस्तिती एक समान नहीं होती जो देश आर्थिक प्रगती में आगे हैं, उनका व्यापार अधिक उन्नत होता है अंतर राश्टी ब्यापार को प्रभावत करने वाला अगला कारक है सांस्कृतिक भिन्निता संसार के सभी देश सांस्कृतिक रूप से समान नहीं है विभिने देशों में सामाजिक एबमार्थक दिष्टिकोण, रहन सहन, रीती रिवाजों, रुचियों में अंतर पाया जाता है इस सांस्कृतिक भिन्निता के कारण, उत्पादन और मांग भी अलग-अलग होती है अंतराश्टी ब्यापार को प्रभावत करने वाला अगला कारक है जन्संक्या की भिन्निता जन्संक्या का असमान वित्रण ब्यापार को प्रभावत करता है अधिक जनसंख्या वाले देशों में जीवन स्तर भी अपेक्षाकरत कम उचा हो तो आराम और बिलासिता की बस्तों की मांग बहाँ पर कम होगी और इसके साथ ही आवसक्ता की चीजों की मांग बहाँ पर अधिक रहेगी कम जन्संख्या वाले देशों में लोगों का जीवन स्तर उचा होता है अतहा आराम और बिलासिता के बस्तुओं की मांग वहाँ पर अधिक होती है अंतर राश्टी व्यापार को प्रभावित करने वाले कारकों में अगला कारक है परिवहन वा संचार की साधनों का विकास माल को दूर दूर तक आसानी से भीजा जा सकता है रेडियो एवं समचार पत्रों तता संचार माध्यमों से वस्तुओं का विस्व व्यापी विज्ञापन एवं प्रचार संभव होता है व्यापार को विक्सित करने हितु परिवहन और संचार के साधनों का विक्सित होना बहुत ही आवैसक है अंताराश्टी व्यापार को प्रभावित करने वाले कारकों में अगला कारक है व्यापारिक नीती राजनेतिक और आर्थिक कार्णों से विभने देशों की व्यापारिक नितियां भिन भिन होती हैं इन व्यापारिक नितियों का व्यापार पर बहुत अधिक प्रभाब पड़ता है एदि सभी देश स्वतंद्र व्यापार की नीती को अपनाए तो अंतराश्टी व्यापार अधिक विक्षत होगा पृतियक राश्ट को आर्थिक विकास के लिए अपने यहां के उद्द्योगों को सनरक्षण प्रदान करना जरूरी होता है इसलिए विदेशी माल के आयात प व्यापार को शती होती है अंतराश्टी व्यापार को प्रभावत करने वाला अगला कारक है राजनेतिक विचारधारा अंतराश्टी व्यापार समान राजनेतिक विचारधारा वाले देशों में अत्यधिक उन्नत होता है संसार में पूंजीवादी और सामयवादी देशो ब्यापार में कमी का कारण राजनेतिक विचारधारा का अंतर ही होता है अगला कारक है सस्ते मूल्य दो देशों के मद्ध सस्ते मूल्य पर वस्तुय अपलब्द होने पर दोनों देशों का आपसी ब्यापार तेजी से विक्षित होता है ये थे अंतराश्टी ब्यापार को प्रभावित करने वाले कारक दोस्तों मुझे उम्मीद है आपने विदेशी ब्यापार और उसका आर्थिक विकास्मा योगदान और अंतराश्टी ब्यापार को प्रभावित करने वाले कारकों को अच्छी तरह से समझ लिया होगा अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए हम आपके हर सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे अगले वीडियो में हम भारत के विदेशी ब्यापार और आयात नर्यात का अध्यन करेंगे अगर आप हमारा आगला वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को दबा कर नोटिफिकेशन को जरूर ओन कर लिजिए जिससे की हम जब भी वीडियो अप्लोड करें आपको वे वीडियो सबसे पहले देखने को मि सबसे की